अपने पैसे कमाना चाहते थे आप जो देखने वाली किताब तो आराम से बैठिये और जीवन को बदलने वाले इस सबक को देखें पैरेबल अफ तपाइपलाइन दूर एक सुन्दर वादी के पास एक गाउ में दो मित्र रहते थे पैबलो और ब्रूनो ये दो नौजवान एक बेहतर जिंदगी का सपना देखते थे हमेशा अपने सपनों के बारे में बाते करते कि कैसे गाउं में वो दो सबसे ज्यादा सफल बने वो मेहनत करने से नहीं डरते थे बस अपने लक्षियों और सपनों को पूरा करने के लिए अफसर की तलाश करते एक दिन उन्हें वो अफसर मिल ही गया गाउं के मुख्या ने उन दोनों को परबत के उपर स्थित जहरने से गाउं में पानी लाने का काम सौप दिया वो जितना पानी लाएंगे उतने ही पैसे मिलेंगे ब्रूनो और पैबलो उत्सा के साथ काम पर लग गए रोज सुबह से शाम तक वो बाल्टियों में पानी भर कर लाते वो दोनों बड़ी मेहनत करते थे और शाम को अपने अपने घर लोड़ जाते ब्रूनो अपने काम और पैसे दोनों से खुश था उसे यकीन था कि अपने कमाई पैसों से वो अपना सपना पूरा कर पाएगा ब्रूनो ने सोचा बड़ी बाल्टियों से वो और भी ज्यादा पानी भर सकेगा ज्यादा पैसों से एक गाय और फिर एक घर का सपना वो पूरा कर पाएगा लेकिन पैबलो खुश नहीं था शाम होते होते उसकी पीठ और हाथों में दर्ध होता और वो ठक बी जाता किसी आसान तरीके से पैसे कमाने के बारे में वो सोचने लगा एक दिन पैबलो के मन में विचार आया परवत की जील से गाओं तक पानी पहुचाने के लिए पाइपलाइन के निर्मान का विचार इस पाइपलाइन से गाओं में पानी आएगा वो भी बिना कोई बाल्टी उठाए बड़े उत्साह के साथ वो अपने विचार को कारे में बदलने के बारे में सोचने लगा जाहिर है पैबलो ने अपने मित्र ब्रूनो को इस काम के बारे में बताया और उसे पाइप लाइन के निर्मान में मदद भी करने को कहा ब्रूनो को ये एक पागलपन लगा ब्रूनो सिर्फ आज कमाए पैसों से क्या करे यही सोचता उसे लगा पाइप लाइन का निर्माड करते करते वो अपने लक्षियों को जल्द ही पूरा नहीं कर पाएगा ब्रूनो ने बड़ी बाल्टियां लाई ताकि वो और ज्यादा पानी भर कर ला सके उसे यकीन था कि इस तरीके से वो ज्यादा पैसे कमा पाएगा पैबलो ने अकेले ही पाइप लाइन का निर्माड करने का निश्चे किया पैबलो जानता था कि उसे पूरा करने में उसे कई साल लगेंगे लेकिन उसका मन अपने लक्ष पर केंद्रित था पहले की तरह वो रोज पाने लाता था लेकिन सप्ता के अंथ में खाली समय में वो जमीन खोद कर पाइप लाइन बनाने लगा पहले महीने में पैबलो ज्यादा काम नहीं कर पाया ब्रूनो और बाके गाउँ वाले हसते और उसका मजाख उड़ाते वो कहते वो देखो पैबलो दो पाइप लाइन मान इस दोरान ब्रूनो की कमाई दुगनी हुई उसने गाए खरी दी और एक बड़ा घर भी उसकी जीवन शेली बदल गई काम के बाद वो बार में बैठता अब वो अपनी कमाई पर जीने लगा लेकिन ब्रूनो को इसका एहसास नहीं हुआ कि रोज बार्टियां उठाते उठाते उसका शरीर ठक गया था चेहरे पर भी ठकान दिखाई देती अब वो कम पानी लाने लगा हर महीने पैबलो काम करता रहा जल्दी एक साल बीथ कया फिर दूसरा साल आखिरकार पैबलो ने पाइप लाइन का निर्मान फूरा किया बार्थियों की बजाए पैबलो पाइप लाइन के जरीए गाउं तक पानी पहुँचाने लगा पैबलो अब काम नहीं करता था, वो आराम करता था, तब भी पानी बहता था पैबलो बहुत खुश था, अपने ज्ञान, ज्रिर्टा और मेहनत पर उसे गर्व था पाइपलाइन से पानी बहने लगा और उसे पैसे मिलने लगे ब्रुनो और पैबलो की कहानी जीवन का प्रतिबिंब है पैसे कमाने के लिए लोग क्या करते हैं, इसका नौकरी एक प्रतीक है बाटियों का प्रयोग कर ब्रुनो अपने पैसे कमाता था पैसों के बदले वो ज़रने से पानी भर कर गाउं में ले कर आता ज्यादा पैसे कमाने के लिए उसे या तो जहरने से गाउं तक ज्यादा चक्कर काटने पड़ते या फिर बड़ी बाटियां लेनी पड़ती असली जीवन में ज्यादा पैसे कमाने के लिए ज्यादा मेहनत करनी पड़ती है ये एक आम बात है मिसाल के तौर पर ज्यादा समय तक काम करना या एक और नौकरी करना ज्यादा पैसे वाले रुद्बे को सुईकार कर हम भी अपनी बाल्टी का आकार बढ़ा करते हैं हम में से कई ब्रूनों की तरहां पैसों के बदले अपना समय देते हैं हम जानते हैं कि हर व्यक्ति के पास एक पूरे दिन में सिर्फ 24 घंटे होते हैं, और ये सारा समय काम में बिताना संभव नहीं है, सबसे कठिन समय तब आता है, जब पैसों के बदले हम उम्र, सेहत और बाकी कारणों से अपना समय नहीं दे पाते हैं, तब हमें पैसे मिलना ब करें, पैबलो ने थोड़े पैसों के बदले अपना सारा समय नहीं दिया, बलकि थोड़ा समय पाइपलाइन के निर्मान में लगाया, उसे मालूम था इस पाइपलाइन के जरिये उसे ज्यादा पैसे मिलेंगे, उसे पता था कि किसी दिम, शायद उम्र या बिगर्थी सेहत के कारण, वो पैसों के बदले अपना सारा उपलब्ध समय नहीं दे पाइगा, पैबलो को पता था कि पाइपलाइन के विचार को कारे में बदलने के लिए ही उसे मेहनत करनी होगी, पाइपलाइन बन जाने के बाद उसे सिर्फ पानी के बहाव की ओर ध्यान और निर्देशन का काम करना होगा, इससे उसे नियमित रूप से पैसे मिलेंगे, पैबलो ने हमें सिखाया कि कैसे पैसे कमाने के लिए हमें हमेशा अपना सारा समय नहीं देना पड़ता है, तफिर आप पैबलो बनना चाहते हैं, यदि पैबलो की तरह आप भी खुद एक पाइपलाइन का निर्मान करना चाहते हैं, तो उनसे संपर्क करें, जिन्होंने आपके सामने ये विचार प्रस्तुत किया, आप पाइपलाइन का निर्मान आज ही कर सकते हैं,